News World India देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण और देश की बात में आज हम अपने न्यूज़ रूम में बहुत सारे साथी मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे क्योंकि लोकसभा चुनाव अपने चरम पर है। चार चरण हो चुके हैं, तीन चरण अभी बाकी है। चार चरणों में इन युवाओं ने क्या कुछ देखा, किस तरीके से चुनाव का एनालिसिस किया, ये सब बातें जानेंगे क्योंकि ये वही लोग हैं। देखिए स्क्रीन पर तो आप मुझे देखते हैं, लेकिन उसके पीछे की जो मेहनत रहती है वो यही सारे लोग करते हैं जो मेरे पीछे आपको दिखाई दे रहे हैं। एडिटर्स हैं, प्रोड्यूसर्स हैं, असाइनमेंट है हमारा। असाइनमेंट के बिना हमारा कुछ नहीं हो सकता क्योंकि जो गेस्ट जुड़ते हैं हमारे साथ वो असाइनमेंट ही जोड़ता है। खबरों को लाना, रिपोर्टर से बात करना, ये हमारी मेघा करती है, ये हमारे दिव्यांशु हैं, ये हमारे एडिटर हैं, ये भी हमारे एडिटर हैं, ये इंटर्न है, कुछ सीख रहे हैं, हमारे प्रोड्यूसर हैं, बहुत अच्छे से पैकेजेस लिखते हैं जिस पे आप इतना प्यार देते हैं। ये हमारे P C R M C R जिससे हम ऑन एयर हो सकते हैं, अगर ये ना हो तो हम ऑन एयर नहीं होंगे। और दूसरी बात, ये हमारे इंटर्न हैं, ये हमारे एडिटर और ये हमारे एडिटर जो बहुत अच्छे अच्छे पैकेजेस काटते हैं जो आप देखते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर। और ये हमारे इंटर्न हैं, बहुत ही प्यारे बच्चे हैं, बहुत कुछ सीखा है इन्होंने और आगे भी सीखने की चाह रखते हैं। थोड़े से नॉटी हैं पर हम उनको समझा लेते हैं। ये हमारी प्रोड्यूसर हैं, बहुत प्यारी सी हैं, बिना कुछ कहे कर देती हैं सारे काम, इनको बताने की ज़रूरत नहीं होती। ये दीपक भैया हैं जो हमारे लिए बहुत मेहनत करते हैं क्योंकि हमें चाय चाहिए होती है, पानी चाहिए होता है, कुछ भी खाने का चाहिए होता है, हमारे लिए लेके आते हैं। और कैमरे के पीछे हमारे कैमरा पर्सन है जिनका नाम सरताज है, उनकी शक्ल बाद में दिखाएंगे, ठीक है। तो आज हम मुद्दों पर बात करेंगे, चुनावी मुद्दों पर, क्योंकि 400 पार का नारा अपने चरम पर है, लेकिन धीरे धीरे करके 400 पार की जो बात है वो अब खत्म होती हुई नजर आ रही है। लेकिन दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन है जिसमें कांग्रेस समेत बहुत सारे घटक दल हैं जो ये कह रहे हैं कि अब की बार हम 400 से ज़्यादा सीटें लेकर आ रहे हैं और इंडिया गठबंधन की सरकार बन रही है। तो सबसे पहले अपने प्रोड्यूसर के पास चलते हैं क्योंकि खबरें बहुत लिखते हैं, पैकेजेस भी बहुत अच्छे लिखते हैं। आइए जानते हैं उनका ओपिनियन क्या है। दीपांशु, क्या लगता है 400 पार में कौन जीतने वाला है?
400 पार तो कह नहीं सकते, लेकिन संशय में है भाजपा की नैया। और मुझे जहाँ तक मेरा अनुमान है 230 से 260 के बीच में इनका आंकड़ा रहेगा।
तो सरकार नहीं बन रही एनडीए?
एनडीए आएगी, लेकिन बड़ी मेहनत से आएगी। इन
मतलब थोड़ी रस्सा कसी रहेगी,
हाँ, वही हार्श ट्रेडिंग करेंगे ये, उसके अलावा इनके पास कोई ऑप्शन नहीं बचे।
ऑप्शन नहीं है।
हाँ।
तुम्हें क्या लगता है हॉर्स ट्रेडिंग के बिना सरकार नहीं बन सकती एनडीए की इस बार?
नहीं, मुश्किल है, क्योंकि दक्षिण में जिन्होंने जितना फोकस इन्होंने किया था कि पूरी हिम्मत लगा दी थी, तो दक्षिण के एक एक किले इनके ढह गए।
पहले इन्होंने कर्नाटका में जोड़ दिया, कर्नाटका में इस बार कांग्रेस की सरकार बनी है, तो वहाँ पे जिस हिसाब से डी के शिव कुमार ने मेहनत किया है वो वहाँ पे चांसेस नहीं है। इसके बाद उसके बगल वाला है तेलंगाना, तेलंगाना में रेवंत रेड्डी पिछले साल से ही एकदम ज़मीन पे हैं और पूरा जिस हिसाब से बीआरएस को तोड़ के कांग्रेस में मिलाया है उस हिसाब से तो नहीं लगता है कि बा मुश्किल अगर सीटों का देखा जाए तो दहाई में तो बड़े आराम से कांग्रेस वहाँ पे पहुँच रही है तेलंगाना में।
अच्छा, राहुल गांधी कह रहे हैं, ममता बनर्जी कह रही हैं कि हम 310 तो आराम से कर लेंगे, हमें कोई इसमें एफर्ट लगाने की जरूरत नहीं है। क्या लगता है, हो जाएगा?
नहीं, ये तो बस वही है कि किताबों की बात किताबों में ही है और ये बोलने और कहने में बड़ा फ़र्क होता है, क्योंकि जिस हिसाब से बंगाल में इनके साथ अलायंस नहीं है, जिस हिसाब से वहाँ पे एक अपोजिशन के तौर पे <clears throat> ये कांग्रेस और लेफ़्ट लड़ रही है, इसमें सबसे ज़्यादा खामियाजा जो है टीएमसी को ही भुगतना पड़ेगा।
देखिए, दीपांशु को तो नहीं लगता कि 400 पार भाजपा करने जा रही है, हालांकि वो ये जरूर कहते हैं कि दक्षिण में बड़ा नुकसान भाजपा को होने जा रहा है। रितेश हमारे वीडियो एडिटर बहुत अच्छे अच्छे पैकेजेस काटते हैं, इनका ओपिनियन क्या है और किस तरह से चुनाव को देख रहे हैं 2024 को, युवा है जानते हैं, क्या लग रहा है भाजपा 400 पार हो जाएगी आराम से?
मैम मैं दीपांशु की बातों से सहमत हूँ। 400 पार तो नहीं होगी, खामियाजा तो भुगतना पड़ेगा भाजपा को, लेकिन ये है कि आएगी भाजपा ही, क्योंकि कांग्रेस के पास कोई बड़ा चेहरा नहीं है। राहुल गांधी को जो बड़ा चेहरा मानते हैं, लेकिन राहुल गांधी पे उतना तजुर्बा नहीं है पीएम मोदी की जितना, ना कि उन पे इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है कि पीएम मोदी को टक्कर दे पाएँ, सीरियसनेस नहीं है, क्योंकि जो सोनिया गांधी हैं मैम, उन वो उनके पीछे हैं और वो जो बोलेंगी वो ही होगा।
सीरियसनेस नहीं है।
जब वो पीएम अपना कैंडिडेट उतारेंगी तो जो वो बोलेंगी वही वो करेगा। जैसे मनमोहन सिंह की सरकार में हुआ था।
पर लेकिन भारत जोड़ो यात्रा, भारत न्याय यात्रा के बाद सोशल मीडिया, क्योंकि आप भी इस्तेमाल करते हैं, हम भी देखते हैं सोशल मीडिया पर, हर हम खुद सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर है, तो ये कहा जाता है कि राहुल गांधी में बहुत ज़्यादा सीरियसनेस देखी गई है। अब वो राहुल गांधी नहीं रहे हैं 2019 से पहले जो हुआ करते थे, बहुत बदलाव देखा गया। क्या लगता है तुम्हें, लगता है ऐसा?
मैम मेरे को कुछ ऐसा लगता नहीं है, क्योंकि उनका मैनिफेस्टो ही देख के पता लग जाता है ये चीज़। जब उन्होंने बोला कि युवाओं को हम जो बेरोजगार हैं, जो घर पे बैठे हैं, उनको आठ हज़ार रुपये देंगे महीने के। मैम आप जब यु, युवाओं के प्रति देख रहे हैं ये चीज़, अगर आप घर बैठे आठ हज़ार रुपये हर युवाओं को देंगे तो युवा कमाएगा ही क्यों? युवा मतलब अपने एम्प्लॉयमेंट के लिए जाएगा ही क्यों? पढ़ेगा नहीं, कुछ नहीं करेगा, क्योंकि उसे आठ हज़ार रुपये फ्री के मिल रहे हैं, तो वो ध्यान क्यों देगा इस चीज़ पे? तो आपने तो यहीं पे साबित कर दिया कि आपका कितना मोटिव है, क्या है, किस चीज़ को लेके, तो आपका यहीं पे सिंसियरिटी दिख जाती है।
अच्छा, राहुल गांधी कहते हैं कि मोदी जी ने स्मार्टफोन हाथ में दे दिए हैं और लोगों को रील्स पर, इंस्टाग्राम पर पूरी तरह से बिजी कर दिया है, इसलिए लोग रोजगार की तरफ नहीं देख रहे हैं, राहुल गांधी कहते हैं।
मैम रील्स वगैरह ये सब तो हमारे डिजिटल डिजिटलाइजेशन एंटरटेनमेंट पे आता है और हमारा मतलब इसी विकास दर पे है।
एंटरटेनमेंट।
आने वाला ज़माना सब कुछ ऑनलाइन होने वाला है, सब कुछ डिजिटल होने वाला है, तो उसके मुकाबले की मोदी जी प्रमोट कर रहे हैं वो चीज़ सही है। नहीं करेंगे तो फिर उस चीज़ को लेकर हमारा देश जो है पिछड़ जाएगा, तो फिर आने वाले देश जो है उन चीज़ को लेके आगे बढ़ जाएंगे और वो चीज़ हमसे आगे ज़्यादा निकल जाएगी। तो इस चीज़ को ध्यान देना, मोदी जी ने समझा अपनी ज़रूरत तो उन्होंने दिया, जो चीज़ सही है।
तो आप मोदी जी के काम से खुश हैं?
जी बिल्कुल।
दस साल में ये कहते हैं कि हमने दस साल बेमिसाल दिए हैं, दस साल में हमने देश बदल दिया। 2014 के बाद से ही देश में बदलाव दिखाया हमें, देश की छवि बाहर बेहतर हुई है। तो क्या 2014 से पहले देश का कोई नाम नहीं था?
नाम था मैम, लेकिन जो आज के टाइम में देखा जाए तो आज के टाइम में जितना विकास हुआ है वो मैम बहुत ज़्यादा है। जैसे कि मैं एम्स पे बात करूँगा, एयरपोर्ट पे बात करूँगा, सड़कों पे मैं बात करूँगा मैम, और मैं जो ये शिक्षा और बेरोज़गारी सबसे बड़ी मुद्दा इस पे मैं इस पे बात करूँगा कि जैसे लोग कहते हैं कि इस टाइम बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है, मैं कहता हूँ कि आज से दो मतलब 2014 से पहले अपने यहाँ इंडिया में सात एम्स थे और आज के टाइम में बाईस है मैम।
ठीक है, तो बताइए।
तो जो बाईस एम्स बने हैं इसमें तो आखिर पढ़ा लिखा ही बंदा तो वहाँ गया है। जो बंदा पढ़ेगा नहीं वो क्या नौकरी पाएगा? आजकल कोई काम नहीं करना चाहता, सबको सरकारी नौकरी चाहिए, पढ़ाई कोई करना नहीं चाहता। मैम
तो तुम्हें क्या लगता है तुम्हारा आना आने वाला समय, तुम अप, अपना भविष्य किस तरह से देखते हो?
मैम मैं ये चाहता हूँ कि अगर जिसको भी सरकारी नौकरी या जैसे यूपीएससी या एनडीए वगैरह क्लियर करनी है, हर साल भर्ती आती है इनकी भी, ऐसा नहीं है कि नौकरी नहीं है, हर साल यूपीएससी और एनडीए की भर्ती आती है, आप क्लियर करिए, आप नौकरी लीजिए। पर ये कोई करना नहीं चाहता ना, सबको चाहिए कि ऐसे आराम से नौकरी मिल जाए और हम काम करें।
तो सुशील को आपने सुना, उन्होंने शिक्षा पर और स्वास्थ्य पर रख दिया। उन्होंने एम्स का जिक्र किया कि हाँ, एम्स भले ही कांग्रेस की सरकार में आया हो, लेकिन तब जो एक विकास का स्तर था वो बहुत धीमा था। दस साल में विकास की रफ्तार जो है वो दुगनी हुई है। भाजपा भी ऐसे कहती है। और भी लोग हैं मेरे साथ, दिव्यांशु है मेरे साथ। दिव्यांशु किस तरह से देख रहे हैं? दिव्यांशु युवा हैं और ये खुद भी ब्लॉग्स बनाते हैं और कई बार तो ये, क्योंकि देखिए सोशल मीडिया का ज़माना है, हर कोई फेमस होना चाहता है, तो दिव्यांशु भी चाहते हैं, बहुत अच्छी बात है, अपना क्रिएटिविटी दिखाते हैं। देश के लिए कैसे सोचते हैं आप?
मैम देश के लिए मैं यही सोचता हूँ कि मोदी जी ने मतलब बहुत कुछ डिजिटल मीडिया को लेकर के बहुत ज़्यादा अच्छा काम करा है क्योंकि मतलब जब क्या कहते हैं अभी के टाइम में मतलब अगर आप आप देखो तो ऑनलाइन मतलब पेमेंट वगैरह होते हैं ना वो पहले कैश कैश रहते थे।
ठीक है, ऑनलाइन का जिक्र किया तो दिव्यांशु, साइबर क्राइम भी तो बढ़ा है।
नहीं साइबर क्राइम तो मैम बढ़ा ये तो मैं मानता हूँ। सो अगर इस चीज़ में अगर साइबर क्राइम को देखें तो उस चीज़ का रेट बहुत ज़्यादा बढ़ गया है लेकिन बाकी और चीज़ों में अगर हम देखें लाइक मतलब क्या कहते हैं अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में अभी के टाइम में बहुत सारे मतलब क्या कहते हैं चीज़ें मतलब आई जैसे यूपीआई आई है। पहले मतलब हम कैश कैश बहुत ज़्यादा कैरी करते थे अभी के टाइम में कैश लोग कैरी नहीं कर रहे हैं। ईज़िली मतलब वो मतलब लिक्विड कैश अपने अकाउंट में रख रहे हैं जिसके कारण वो आराम से पैसे मतलब कहीं पे दे सकते हैं।
मतलब तुम्हें डिजिटल जो हम हो रहे हैं वो तुम्हें बहुत अच्छा लग रहा है। ठीक है, ठीक है।
मैम कह सकते हैं।
एज अ युवा आपको क्या लगता है राहुल गांधी जो है वो बेहतर देश को आगे लेके जा सकते हैं? अगर मौका मिले तो मिलना चाहिए मौका?
मैम मैं अगर देखूँ तो मतलब क्या कहते हैं जब राहुल गांधी के टाइम में मतलब उस टाइम में मेरे को नहीं लगता जहाँ तक, क्योंकि मुझे ज़्यादा पता नहीं है। मैंने जब देखा
नहीं, राहुल गांधी कभी प्रधानमंत्री रहे ही नहीं ना दिव्यांशु।
मैम रहेंगे वो तो है, लेकिन अब वो तो आने वाले टाइम में पता चलेगा वो रहेंगे कि नहीं रहेंगे, क्योंकि अभी तो मेरे को जहाँ तक लग रहा है बीजेपी आने वाले हैं और बीजेपी ही आएँगे।
बीजेपी आएगी, ठीक है। तो अभी जो पल्ला जो है वो बीजेपी का भारी है। मेघा हमारे साथ है, मेघा असाइनमेंट से है और खबरों को यही एनालिस्ट करती है, काटती है, छाटती है, तब वो प्रोड्यूसर को देती है। रिपोर्टर से बात करती है, गेस्ट अरेंज करती हैं, तो बेहतर तरीके से नॉलेज भी होगी। मेघा, क्या लगता है किसकी सरकार?
इस बार वैसे मैं तो अगर मुझसे जानोगे काजल मैम तो मैं ये चाहूँगी कि इस बार सरकार में बदलाव आना चाहिए। बदलाव बहुत ज़रूरी है। आपने देखा होगा मैम, मैं भी रिपोर्टिंग पे जाती हूँ तो जहाँ पे मैंने लोगों से बातचीत करके जितना देखा, लोगों को सच में बदलाव की अभी ज़रूरत है। आ, मेरे जैसे सुशील ने बात की अभी कि बेरोज़गारी की, बेरोज़गारी अभी मैं सर्वे करके आई हूँ, बहुत सारे ऐसे पढ़े लिखे लोग हैं जिनको नौकरियाँ नहीं मिल रही है।
जरा एक बार सरताज जी कैमरा घुमाइए सुशील की तरफ।
ठीक है, दो करोड़ की बात करी थी मोदी जी ने, मेरे ख्याल से उनको अभी नौकरियाँ नहीं मिली। अगर मिली होती तो मेरे इतने सर्वे करने पर लोग इतने परेशान नहीं हो रहे होते। दूसरी चीज़, ठीक है, मैं ये कह रही हूँ विकास हुआ है, मैं नहीं, मैं डिनाई नहीं कर रही हूँ, विकास बहुत हुआ है, सड़कों का विकास हुआ है। देखिए यूपी में अगर सुरक्षा की बात करें, महिलाओं की सुरक्षा बहुत अच्छी चल रही है इस समय, महिलाएं बहुत खुश हैं। जो नौ बजे काजोल मैम बाहर नहीं जा पाती थी, आजकल वो बहुत फ्रीली घूम पा रही हैं, बारह एक बजे तक वो बहुत अपने आप को सुरक्षित।
अच्छा मेघा, दिल्ली दिल्ली में भी आप बहुत घूमी है, दिल्ली में बहुत प्रोग्राम किए, क्या लगता है पच्चीस तारीख को क्योंकि चुनाव हो रहे हैं दिल्ली में, केजरीवाल ने जो कुछ किया है दिल्ली के लिए, विधानसभा चुनाव नहीं है लेकिन केजरीवाल हर वक्त अपना काम गिनाते रहते हैं, लोकसभा चुनाव है, क्या लग रहा है कि जेल जाना फिर काम का जिक्र करना, उससे केजरीवाल को फायदा मिल सकता है?
देखो, पहले तो ऐसा लग रहा था कि बीजेपी की साजिश है कि उनको जेल कराने की, क्योंकि जब चुनाव आए, लोकसभा चुनाव आए, तभी क्यों जेल जाने का ऐसा फैसला ईडी ने पहले भी ले सकते थे फैसला, उनके पास अगर सबूत थे या कुछ भी ऐसा एविडेंस था तो वो पहले भी उनको कर सकते थे अंदर, लेकिन नहीं, उन्होंने लोकसभा चुनाव का टाइम चुना। दूसरी चीज़, मैं दिल्ली की जनता से पूछती हूँ तो वो बहुत खुश हैं, महिलाएं बहुत खुश हैं क्योंकि बस की सर्विसेज, स्कूल भी जो है शिक्षा उनको अच्छी मिल रही है। लेकिन अब मुझे ऐसा लग रहा है जब से वो जेल से बाहर भी आए हैं, प्रचार करने का इतना टाइम नहीं मिल रहा। अभी स्वाति वाला मैटर आप ले लीजिए तो उनको इतना टाइम नहीं मिल रहा। तो अब मुझे ऐसा लग रहा है कि ये सारी चीज़ें शायद हो सकता है कि जनता दिल्ली की जो है वो डगमगा जाएगी और हो सकता है कि इस बारी दिल्ली में जितनी सब, सातों की सातों पहले आई थी लोकसभा सीट बीजेपी की, हो सकता है कि कम आए, लेकिन हो सकता है चांसेस बीजेपी की ज़्यादा सीट्स के लेने के हैं मेरे हिसाब से।
ठीक है, तो मेघा कह रही है कि ग्राउंड जीरो पर केजरीवाल से जनता खुश भी है, लेकिन अगर लोकसभा के लिहाज से हम देखें तो बीजेपी कहीं ना कहीं हो सकता है कि बाजी मार जाए सातों लोकसभा सीटों पर। सौरभ मेरे साथ मौजूद है, पूर्वांचल से है, तो उत्तर प्रदेश का ही जिक्र कर लेते हैं पूर्वांचल का। सौरभ, क्या लगता है पूर्वांचल में अभी तो क्योंकि तीन चरण बचे हैं, तीनों चरणों में पूर्वांचल में ही चुनाव है।
नहीं, सत्ता में अभी तो जो बेस्ट हैं वो भाजपा ही है।
हम्म।
बाकी और जो पार्टियाँ हैं वो सत्ता में आने के लिए कोई एक बड़ा एम नहीं रखती हैं।
हम्म।
अपनी बातों से मुकर जाना और चीज़ों को हरदम बदलना सत्ताओं
हम्म। हम्म। पंद्रह लाख की बात हुई थी, अमित शाह ने कह दिया तो जुमला था वो, तो हमने ऐसे बोल दिया था।
जी, जुमला सबके अंदर है, चाहे जो पार्टियाँ हों सबके अंदर जुमलेबाजी है। लेकिन बस सत्ता में जो लोगों को दिख रहा है कि भाजपा जो है इस समय सबसे सही पे चल रही है।
अच्छा, तुम्हें ऐसा नहीं लगता कि भाजपा हिंदू मुसलमान करवा रही है?
नहीं, हिंदू मुसलमान मुझे नहीं लगता कि हिंदू मुसलमान करवा रही है, क्योंकि देखिए आप कश्मीर देखिए, पाँच लाख आबादी वहाँ से निकाली गई, ठीक है, कोई <clears throat> इनकी सत्ता तो थी नहीं वहाँ पे, ठीक है, सत्ता वहाँ पे कांग्रेस जो भी था, देश में जो भी चीज़ें होती हैं सरकार चलाती हैं। वहाँ पे पाँच लाख लोगों को निकालना, रेप करना, लड़कियों के साथ कुछ भी करना, ये एक बहुत बड़ी चीज़ होती है।
कश्मीरी पंडितों का जिक्र कर रहे हो, ठीक है, कश्मीर का जिक्र सौरभ कर रहे हैं। हालांकि मैंने पूर्वांचल पर पूछा लेकिन उन्होंने कश्मीर पर जिक्र किया है, तो कश्मीर पर जरा इनसे सवाल कर लेते हैं। जितने कश्मीरी पंडित वापस वहां से भाग के आए, अपने घर बार छोड़ के आए, क्या भाजपा ने, तुम जानते हो कि कितने आंकड़े बता दो मुझे, कितने वापस वहां पर बसाए हो?
किसी को भी नहीं बसाया, पता नहीं
क्यों? जब 370 हट गई, सब कुछ ठीक है, सब कुछ नॉर्मल में भाजपा कहती है, वहां पर पत्थरबाजी नहीं हो रही। दीपांशु, दीपांशु कहते हैं कि वहां पर पत्थरबाजी नहीं होती, सब चीज ठीक है, तो फिर क्यों नहीं बसाए गए?
क्यों नहीं बसाए गए इसका तो सवाल देखो, ये तो सरकार से ही पूछा जा सकता है। सरकार इसके बारे में कुछ भी नहीं।
तुम्हें, तुम कश्मीर का जिक्र कर रहे हो, मुझे लगा कि शायद बेहतर तरीके से बता पाऊं।
देख नहीं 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 देखो, मैं तो ये जो घटनाएं हुई हैं उनको बस रखना ये सबसे बड़ी महत्व होती है। अगर वो घटनाएं आप नहीं जिक्र करोगे वो चीज़ें दब जाती हैं और चीज़ें दोबारा ऐसी ना हो, चाहे संसद भवन में बम फटना हो, चाहे बड़ी चीज़ें हों।
हाँ, ये मैं मानूंगी बिल्कुल सौरभ की बात, ये मैं खुद एग्री करती हूँ कि हाँ, आतंकवाद पर एक फुल स्टॉप जरूर लगा है, वो घटनाएं अब हमें दिखाई नहीं देती और टचवुड हमारे देश में ऐसी घटनाएं हम चाहते भी नहीं है। ये मैं बिल्कुल एग्री करती हूँ सौरभ से।
जी नहीं, देखिए इसमें क्या है ना कि अगर आप चीज़ों को उठाओगे नहीं तो वो चीज़ें दबी रहेंगी और जो भी चीज़ें हैं सरकारें हरदम मज़े लेती हैं।
ठीक है। हम्म।
अभी जैसा जिक्र आया कि मुलायम सिंह ने गोलियां चलवाई कार सेवकों के ऊपर, लेकिन पद्मश्री से नवाजा गया ना, उनको दिया गया।
यानी बहुत सारी चीज़ें हैं कि कुछ दिखावा भी होता है, कुछ काम भी होता है। ठीक है सौरभ, वापस लौटूंगी। तो यहाँ पर ज़्यादातर जो न्यूज़ रूम में मैं मेरे सहयोगियों को जान पा रही हूँ, इनको भाजपा यानी कि 10 साल बहुत अच्छे लगे हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि कुछ तो लोग ऐसे भी होंगे जिन्हें 10 साल में कुछ तो कमियाँ नजर आई होंगी, कुछ तो ऐसे मुद्दे होंगे जिन्होंने देखे होंगे।
आयुष मेरे साथ है, इंटर्न है हमारे यहाँ, अभी सीख रहे हैं वीडियो एडिटिंग, बहुत कुछ सीखना अभी बाकी है, लेकिन एक युवा है तो पूछना ज़रूरी है। आयुष, युवाओं के लिए दस साल में क्या हुआ?
जैसे कि मतलब मेडिकल कॉलेज पहले तीन सौ के पास थे, अब इस समय आठ सौ हैं। इसमें भी मतलब बहुत गौर किया गया है। और जैसे कि सर मैम सड़कों की बात ले लिया जाए, उसमें भी बहुत वो हुआ है। और इस समय पूर्वांचल एक्सप्रेस बन गया है, जो अभी योगी जी ने अभी जल्द से जल्द उद्घाटन किया है। तो इसमें भी कई मज़दूरों को मतलब काम रोज़गार बहुत मिला है।
पर मनरेगा तो कांग्रेस लेकर आई थी ना।
मैम मनरेगा लेकर आई थी तो मतलब कम पूर्वांचल एक्सप्रेस में जो मतलब टेंडर मिले जिन जिन को तो उनको तो रोज़गार कुछ मिला।
अब वो तो वो खड़ रहा है, ऐसे गिट्टियाँ निकल रही है।
मैम वो तो मैम नीचे वाले जानते हैं, ऊपर सरकार से तो मतलब बिल पूरा पास हो जाता है। अब जैसे।
तो वही तो चाहिए कि शासन से प्रशासन बेहतर तरीके से काम कर सके। बहुत सारे ऐसे हमारे पास भी खबरें आती हैं कि शासन की तरफ से तो शासनादेश हो गया, लेकिन प्रशासन सही तरीके से काम नहीं करता। हमें तो दोनों चीज़ चाहिए ना, जनता को तो प्रशासन से कांटेक्ट है, शासन से कहाँ हम प्रधानमंत्री से या मुख्यमंत्री से मिल पाते हैं। तो ये जरूरी है। आयुष, वापस लौटूंगी तुम्हारे पास, क्योंकि अब मैं मोनिका के पास जाऊंगी। हमारी प्रोड्यूसर है, बहुत प्यारी सी है, मासूम सी, बहुत कम बोलती है, लेकिन देखते हैं अभी कितना बोलती है। मोनिका, क्या लग रहा है, राहुल गांधी, अखिलेश भैया, ममता दीदी या प्रधानमंत्री मोदी? मोदी की गारंटी पर विश्वास है?
मोदी की गारंटियों पे अ, जैसे कि अग, अगर हम अभी की बात करें तो अ, भाजपा की टक्कर में अभी तो वैसे कोई नहीं अगर देखा जाए तो। और आंकड़े भी मतलब यही मिल रहे हैं 400 पार का नारा मतलब पूरा तो नहीं होगा लेकिन जो साठ से सत्तर तीन सौ सत्तर के बीच आ सकता है। और उसके बाद अगर हम बात करें उसकी तो बीजेपी ने दस सालों में बहुत सारी चीज़ें चेंज की हैं। और उसमें जैसे कि हम ले सकते हैं आवास विकास के तहत बहुत सारे गरीब होते थे जिनको उसके तहत आवास मिला है और रहने के लिए घर मिला है और उसमें वही शौचालय को भी ले सकते हैं हम। जन धन योजना में महिलाओं को भी सशक्तिकरण मिला है उसके तहत जैसे कि जो ग्रामीण में जो महिलाएँ होती हैं अपना खेती बाड़ी भी होती है उनको घर से आके अपना मैं रामपुर से करती हूँ।
मोनिका, तुम कहाँ से बिलोंग करती हो? रामपुर एक ऐसे वहाँ पर कद्दावर नेता रहे हैं आजम खान, और आजम खान को हमेशा से ही एक अलग तरीके से देखा गया है, हालांकि कभी जेल, कभी बीमारी का कारण, बहुत सारी चीज़ें रही हैं। रामपुर में क्या लगता है, आजम खान ने कभी उतना काम नहीं किया, समाजवादी पार्टी का उतना वर्चस्व नहीं रहा, कुछ ऐसा लगता है?
समाजवादी मतलब रामपुर का अगर हम बात करें तो उन्होंने सिर्फ शहर का विकास किया है अपना अपना किया है उन्होंने और ज़्यादा जनता का नहीं देखा है गरीब लोगों का। मैं कहूँ तो अगर जो रामपुर ज़िले में जो गांव आते हैं वहाँ पे अगर जाओगे आप ज़मीनी स्तर पे देखोगे तो वहाँ पे ज़्यादा विकास नहीं मिलेगा। अभी जब अभी चेंज हुई है, घनश्याम लोधी अब वहाँ के सांसद हैं, तो उसके बाद मतलब वहाँ पे अब नगर निगम जो चीज़ें बहुत पहले से पड़ी हुई थी, अब बीजेपी की सरकार में चेंज हुई है, बदलाव आया है वहाँ पे और योजनाएँ भी घर तक पहुँच रही हैं, लोगों को लाभ मिल रहा है उस चीज़ का। समाजवादी पार्टी का उसमें उस टाइम पे उतना ज़्यादा नहीं हुआ।
लाभ नहीं मिला। ठीक है मोनिका, एक और चीज़, क्योंकि तुम खबरें लिखती हो और तुम खबरें लिखती हो, वही खबरें मैं पढ़ती हूँ जाकर, तो मुझे बताओ कि एज अ महिला तुम्हें क्या लगता है यूपी में जो छाती ठोक कर कह रहे हैं कि हमने महिलाओं को वो सुरक्षा दे दी है, क्या रोजाना जब हम खबरें लिखते हैं महिलाओं के साथ दुष्कर्म, महिलाओं के साथ शोषण की जैसी खबरें नहीं आती?
आती हैं, उसको पूरी तरीके से बंद नहीं हुआ है, लेकिन पहले बहुत ज़्यादा होता था। अभी उस पर थोड़ी लगाम लगी है, उन्होंने मतलब कोशिश कर रहे हैं, लेकिन लगता है कि हाँ हो जाएगा, ठीक है, काबू में आ जाएगा।
चलिए ठीक है, मोनिका को ऐसा लगता है कि बहुत योजनाओं का लाभ मिला है, बहुत सही बात भी बोली है उन्होंने। अगर आप ज़मीनी स्तर पर जाएंगे, ग्राउंड जीरो पर जाएंगे और ग्रामीण क्षेत्रों में जाएंगे तो हाँ विकास को आप डिनाई नहीं कर सकते, लेकिन आप ये भी नहीं कह सकते कि 2014 से पहले देश में कुछ था नहीं। नींव रखी जाती है तब जाकर छत डलती है, बिना नींव के आप छत डाल देंगे तो कोई मतलब है ही नहीं उस चीज़ का। दीवारी खड़ी करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सचिन हमारे साथ है, बहुत ही युवा है और मेरे ख्याल से पहली बार वोट डालेंगे सचिन, फर्स्ट टाइम वोटर है, कैसा लग रहा है पहले तो बताओ?
बहुत अच्छा लग रहा है पहली बार अपना वोट देके अपने देश के लिए, एक तो कि मुझे भी मौका मिल रहा है अपनी सरकार चुनने के लिए, और बाकी यही।
बाकी युवा, एज अ युवा कैसा लग रहा है आपको कि एक हमारा प्रधानमंत्री, क्योंकि भारत में हमेशा से ही ये देखा गया है कि प्रधानमंत्री जो है बहुत एजिड होते हैं, बहुत ऐसा लगता है बुजुर्ग होते हैं, कोई युवा ऐसा चेहरा लग रहा है तुम्हें? क्योंकि हमारे तो इंडिया गठबंधन में बहुत सारे युवा चेहरा भी हैं।
इंडिया गठबंधन में युवा चेहरा है, लेकिन कोई इतना एक्सपीरियंस नहीं है जो हमारे देश को चला सके। पाकिस्तान जैसे छोटे देशों के लिए ऐसे लोग बहुत बढ़िया रहते हैं, लेकिन इंडिया जैसे एक अच्छे देश के लिए हमें प्रधानमंत्री मोदी जैसा ही कोई चाहिए जो इंडिया को संभाल सके, इंडिया को रिप्रेजेंट कर सके। एक छोटा बंदा तुम लाओगे वो छोटे देश को ही रिप्रेजेंट कर सकता है। एक्सपीरियंस जब तक तुम्हें कोई सीएम बनने तक का नहीं है, तुम एक देश का राष्ट्र प्रधानमंत्री कहाँ से बन सकते हो, कहाँ से एक देश संभाल लोगे तुम, जब तुम्हें एक राज्य संभालना भी नहीं आता तो।
ठीक है, तो सचिन को ऐसा लगता है कि एक्सपीरियंस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि देश संभालना है तो एक्सपीरियंस ज़रूरी है और मोदी जी ही देश अच्छे से संभाल सकते हैं। ठीक है, दीपांशु के पास एक बार फिर से आ रहे हैं। दीपांशु, सिर्फ मोदी जी ही क्या बच्चे हैं हमारे पास देश चलाने के लिए? क्या भाजपा के पास भी कोई और चेहरा नहीं है और शायद जनता को भी कोई और चेहरा दिखाई नहीं देता?
जैसे <clears throat> मेरे छोटे भाई ने कहा कि देश को चलाने के लिए सिर्फ एक मजबूत और ताकतवर चाहिए, क्योंकि मैं अब इंदिरा का जिक्र करता हूँ। जब इंदिरा गांधी आई थी तो उनको गूंगी गुड़िया बोला जाता था और उनका शासनकाल में शुरू में उनके ऊपर तंज कसा जाता था कि अरे बच्ची है, आई है, कल चली जाएगी। उन्होंने 1971 में इक्यानवे हज़ार पाकिस्तानी सैनिकों का को सरेंडर करवाया और सिक्किम ये <clears throat> सरेंडर करवाने के साथ सिक्किम और मिजोरम का भारत में विलय भी करवाया। और वहाँ ये चीज़ है, सरकार चाहे जिसकी भी हो, कमियाँ तो सब में होती हैं। मुझे इंदिरा के कार्यकाल में बस एक ही चीज़ खराब लगी कि उन्होंने इमरजेंसी लगाया, बाकी उनका कार्यकाल शानदार रहा। और राजीव गांधी का देखिए तो आधुनिकीकरण का अगर किसी को जनक कहा जाता है तो राजीव गांधी को कहा जाता है। मैं जैसे इन्होंने कहा कि एक वो होता है कि उम्र दराज लोग ही देश को ऑपरेट कर सकते हैं, तो अगर हम आज कंप्यूटर चला रहे हैं तो राजीव गांधी की देन है। हालाँकि उनके भी ऊपर आरोप लगे कि बोफोर्स घोटाले का, और जिसकी वजह से उन्नीस सौ नवासी में उनकी सरकार भी चली गई। तो ऐसी बात नहीं है, मोदी के अलावा भी देश में ऑप्शन है। अगर एक ही चीज़ के ऊपर हम आश्वस्त हो जाएंगे नहीं मोदी ही जी, तो भाई मोदी जी ही क्यों, इसके अलावा भी तो हमारे पास ऑप्शन है ना। विपक्ष में भी हैं, पक्ष में भी हैं, उनसे बढ़िया काम नितिन गडकरी जी करते हैं।
रितेश कुछ कहना चाहते थे तुम्हारी बात पर, रितेश कुछ कह रहा है।
मैम जैसा कि मेरे भाई ने कहा कि इंदिरा गांधी से कंपेयर किया था और राहुल गांधी को, तो मैम राहुल गांधी जी जो हैं उनके पीछे सोनिया गांधी हैं अभी उनको गाइड करने के लिए, और उस टाइम पे इंदिरा गांधी जी के पीछे कोई नहीं था उनको गाइड करने के लिए। तो उन वो एक खुद के पैरों पे स्टैंड थी, उन्हें उस टाइम पे कोई ये बताने वाला नहीं था कि उनको क्या करना है कैसे करना है, तो उन्होंने देश अच्छा चलाया। बट यहाँ पे उनके पीछे कठपुतली बन के वो एक काम करेंगे राहुल गांधी जी, तो वो जब एक ना सीएम बन पाया ना कुछ, तो वो कहाँ से देश चलाएंगे मैम?
रितेश, लेकिन भारत जोड़ो यात्रा, भारत न्याय यात्रा में सोनिया गांधी उनके पीछे नहीं थी, क्योंकि सोनिया गांधी काफी समय से उनका स्वास्थ्य खराब चल रहा है, तो मोस्टली वो रेस्ट पर रहती हैं।
मैम भारत जोड़ो यात्रा, न्याय यात्रा, उनसे उनको क्या बेनिफिट मिला पहले आप मेरे को ये बता दीजिए।
आने वाले समय में मिल सकता है, हो सकता है।
दो सीटें कुल यूपी में उनकी बची हैं, भारत जोड़ो यात्रा करके उन्होंने करा गया।
ठीक है ठीक है ठीक है, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, मेघा कुछ कह रही है, मेघा कुछ कह रही है।
ठीक है, तुम्हें अगर ऐसा लगता है कोई बात नहीं, लेकिन मुझे इस बार ऐसा लगता है कि 400 पार का जो वादा करते हैं ना कि हम 400 पार करके दिखाएंगे, इस बार नहीं होने वाला। इस बार ही मुझे ऐसा लगता है बहुत सारी ऐसी सीट्स हैं गठबंधन ले जाएंगी, क्योंकि इतनी भी जनता खुश नजर नहीं आ रही है मोदी जी के काम।
मेघा ग्राउंड जीरो पर रहती है तो उसे अच्छे से पता है।
हाँ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि मोदी जी ने ठीक है काम किया, विकास किया, तुम्हारी हर चीज़ में अ, मुझे ऐसा लग रहा है किया, लेकिन गरीबों के लिए भी उन्होंने किया, लोगों को ऐसा लगता है कि राशन मिल रहा है, ठीक है, लेकिन अगर आप असली में अगर जाकर आप बहुत सारे गाँव में देखेंगे, जैसे मोनिका ने बोला, वहाँ विकास नहीं हो रहा। बहुत सारी जगह ऐसी भी है जहाँ पे विकास की बहुत ज़रूरत है, नहीं हो पा रहा है, ठीक है। और इतने सारे वादे करते हैं मोदी जी, ठीक है, उसमें से अगर आप बेरोजगार का अगर आपने मुद्दा उन्होंने कहा, बार बार वो बोलते हैं कि बहुत आ, मिले हैं, सारी चीज़ें हैं, लेकिन अच्छा आप दिल्ली की बात ले लो, दिल्ली में भी बहुत, बहुत उनको अगर डर नहीं होता तो क्यों उन्होंने केजरीवाल को अंदर करवाया?
ठीक है रितेश।
मैं भी पहली बात तो मैं अभी बताना चाहता हूँ, मैं भी दिल्ली से ही हूँ और मेरे को दिल्ली की राजनीति तो पता ही है। तो मैं बोलना चाहता हूँ कि उनको सात सम्मन बीजेपी ने भेजे थे,
बीजेपी ने नहीं भेजे थे, ईडी ने भेजे थे।
ईडी ने भेजे थे, सॉरी सॉरी सॉरी, ईडी ने भेजे थे। तो सात सम्मन आप बोल रहे हैं कि जैसे वहां पे बोला जाता है कि बीजेपी ने अरेस्ट करवाया केजरीवाल जी को, बोला जाता है, आप ये बोलना चाह रहे हैं?
हाँ, जनता यही सोचती है, मैं भी एक जनता में से आती हूँ, ठीक है, मैं कभी कभी कैमरे पे रहती हूँ, लेकिन जो मेरी सोच ये कहती है कि लोकसभा चुनाव ही क्यों चुना गया, उससे पहले क्यों नहीं? अगर भेजे थे तो सात
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है मेघा।
मैं भी जनता में ही हूँ मैम, ठीक है। सात सम्मन भेजे थे, सात सम्मन के बाद आठवें पे उनको अरेस्ट किया गया, ठीक है। तो आठ वार्निंग, उन्हें सात वार्निंग दी गई। तो जब उनका टाइम आया, जब उन्हें पता लगा कि अब ये नहीं आ रहे, तो उनको अरेस्ट किया गया, तो वो टाइमिंग थी।
ठीक है, दिल्ली का शराब घोटाले पे चर्चा कर रहे हैं, इलेक्ट्रल बॉन्ड पर कौन बोलेगा फिर?
हाँ, इलेक्ट्रो बॉन्ड की क्यों नहीं बात करता?
इलेक्ट्रल बॉन्ड कौन क्या है?
मैम इलेक्ट्रल बॉन्ड वो है छह हजार करोड़ का, आप बता रहे हैं जैसे कि उनको मिला है, ठीक है, सभी पार्टियों ने खाया है, सभी पार्टियों को मिला है ना, ठीक है।
Yes.
तो उस मुद्दे पे कांग्रेस क्यों बाद में उठाई, जब उनको पता लगा, जब उनके पास सारा डिटेल आई, ठीक है, कि छह हजार करोड़ इनको मिले हैं और चार कुछ मिले हैं।
तुम मानते हो ना हर तो तुम मानते हो ना हर हर पार्टी करप्ट है, तुम ये मान रहे हो ना कि सब, सब तुमने अभी एक लाइन बोली कि सब होते हैं, तो उसका मतलब तुम मान रहे हो बीजेपी में भी करप्शन है, मान रहे हो?
मैम करप, करप्शन कुछ नहीं होता, बस ये होती है कि जो देश के लिए अच्छा करता है।
देश नहीं चला पाएंगे, सोनिया गांधी अगर हुक्म करेंगे तभी वो आगे चलेंगे। अरे किसी को मौका देखो तो देखो,
2014 से मैम, 2014 से पहले मौका ही मौका था, तब उन्होंने कितना कर लिया।
लेकिन इतने भी बुरे हालात नहीं थे।
एक 2000
आज अगर तुम देखो तो गरीब गरीब ही हो रहा है और अमीर है वो बहुत अमीर हो रहा है।
मैम आपने आप, आपने जैसे बताया था कि गांव जो है, गांव सारे उनके उनके टाइम तक भी गांव कौन सा डेवलप हो गए थे मैम, उनके टाइम पे भी गांव गांव थे, बट ये है कि अब के टाइम पे आप उस टाइम को कंपेयर करोगे तो बहुत आपको वो मिलेगा।
मैं तो कह रही हूँ विकास हुआ है, लेकिन अब जनता थोड़ा सा बदलाव चाहती है, ठीक है, राहुल गांधी को भी चांस देके देख।
ठीक है ठीक है ठीक है, और भी लोग हैं कुछ बोलना चाह रहे हैं, सौरभ कुछ बोलना चाह रहे हैं।
इस देश की सत्तर परसेंट आबादी इलेक्ट्रॉल बॉन्ड के बारे में जानती नहीं थी। बीजेपी सत्ता में ये तो हुआ है कि लोगों को कुछ ईडी के बारे में पता चला है, कुछ इलेक्ट्रॉल बॉन्ड के बारे में पता चला है। चाहे जो भी हो भाई, सत्ता में कुछ ना कुछ तो लोगों को, जनता को नॉलेज हो रही है, जान रहे हैं लोग, नहीं तो उनको पता नहीं था पैसे पार्टी लड़ने के लिए कहाँ से आता है।
जनता ये भी जान रही है कि सिर्फ विपक्षी नेताओं को ही ईडी का समन भेजा जा रहा है। हेमंत बिस्वा शर्मा हो या फिर कोई और हो, या फिर अगर हम बात कर लें हमारे पवार साहब, अजीत पवार जी, वो वॉशिंग मशीन में धुल जाते हैं, ऐसा सोशल मीडिया में पढ़ते हो इसलिए मैं पूछ रही हूँ। दीपांशु बताएंगे।
जाहिर सी बात है कि ईडी और सीबीआई के रडार पे सबसे ज़्यादा विपक्ष के नेता ही होते हैं। जनार्दन रेड्डी इकहत्तर हज़ार करोड़ साउथ का डकार के बैठ गए, बीजेपी ज्वाइन कर लिया, कोई मोह माया नहीं है। वो एकदम full and final. Ashok Chavan और उन्होंने वहाँ नांदेड़ में ज़मीन घोटाले के एक मामले में लगभग उन, जिसकी वजह से उनका चीफ मिनिस्टर का कार्यकाल भी पूरा नहीं कर पाए थे, उन्होंने पार्टी छोड़ी, राज्यसभा बीजेपी ज्वाइन कर लिया, केसेस बंद हो गए। हमारे, मैं पूर्वांचल से हूँ, जौनपुर से। जौनपुर की मैं बात कर रहा हूँ, हमारे यहाँ से कृपा शंकर सिंह चुनाव लड़ रहे हैं, जिनके ऊपर आय से अधिक संपत्ति रखने का आरोप लगा था, जिसके चक्कर में उनके गृह राज्य मंत्री का पद छोड़ना पड़ा था महाराष्ट्र में। वो बीजेपी ज्वाइन कर लेते हैं, उनके अंतरात्माएं जाग जाती थी। पूर्वांचल में बड़ी बड़ी माइनिंग्स हैं, पूर्व पूर्वांचल में बड़ी बड़ी माइनिंग्स हैं बालू की, जिसमें 60 से 70 परसेंट माइनिंग्स का टेंडर जो है गुजरात की कंपनियों को दिया जा रहा है।
ये ये है ये है। अब दीपांशु कुछ हाँ जल्दी। बिल्कुल, और उत्तराखंड में भी ऐसी आवाज़ उठती है कि बाहर के जो उद्योगपति हैं उनको ही क्यों मौका दिया जा रहा है, वहाँ के जो उद्योगपति हैं उनको मौका क्यों नहीं दिया जा रहा है। देखिए, मैं, हम ये नहीं कहते, या मैं पर्सनल अपना बताऊं तो ऐसा नहीं है कि 10 साल में कुछ नहीं हुआ, या ऐसा भी नहीं है कि 2014 से पहले कुछ नहीं हुआ। बदलाव हर किसी को चाहिए। और देखिए, कुछ काम होते भी हैं, कुछ काम नहीं भी होते हैं। देखिए, जो मुख्य मुद्दे थे 370 वो किया भाजपा ने, राम मंदिर वो किया भाजपा ने, तीन तलाक वो किया भाजपा ने, और साथ ही साथ सीए भाजपा लेकर आई, यूसीसी क्योंकि उत्तराखंड में लागू हो चुका है, तो उत्तराखंड में यूसीसी पूरे देश में तो नहीं लागू हुआ, लेकिन उत्तराखंड में हुआ है, तो कहीं ना कहीं जिक्र है इस बात का। अब लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट था, और मैं जो हमारे भाजपा को जो पसंद करते हैं उनसे पूछूंगी, सबसे पहले था जनसंख्या नियंत्रण कानून, वो अब तक क्यों नहीं आया, जो सबसे बड़ी समस्या है, प्रॉब्लम इस बात की है। और दूसरी बात यह है कि कुछ वादे किए गए थे 2 करोड़ रोजगार के। बहुत लोग बोलते हैं नौकरियां नौकरियां, नौकरियों की बात नहीं थी, 2 करोड़ रोजगार की बात थी। तो ये समझना हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि लोग क्या है हल्ला मचाते हैं लेकिन वो समझ नहीं पाते कि आखिर 2 करोड़ रोजगार की बात हो रही है, नौकरियों की बात नहीं हो रही है। पेपर लीक का जिक्र अखिलेश यादव, मोनिका लगातार कर रहे हैं, क्या लगता है उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा पेपर लीक हो रहा है?
हाँ जी, यू उत्तर प्रदेश का ले लो, उत्तराखंड का ले लो, हर जगह पेपर लीक के मामले सामने आ रहे हैं। अगर हम कांग्रेस की सरकार में लें तो वहाँ पे मतलब रोज़गार मिलता था उस टाइम पे। अगर हम उस पर नज़र डालें तो वहाँ पे कहीं ना कहीं किसी के दादा परदादा सरकारी नौकरी में रहे होंगे, लेकिन अभी के टाइम में अगर हम युवाओं को देखें तो रोज़गार बहुत ही ज़्यादा, सरकारी नौकरी एक बहुत ही मुश्किल हो गया है मिलना।
मतलब आप ये मानते हैं कि भाजपा ने अच्छा काम किया, लेकिन सरकारी नौकरियां लोगों को नहीं मिल पा रही, रोजगार नहीं।
रोज़गार के लिए रोज़गार के लिए कुछ नहीं हुआ है युवाओं के लिए, सरकारी नौकरी किसी के लिए नहीं मिल रही है इस टाइम पे, बहुत ही मुश्किल हो गया उनके लिए। अगर होता भी है, कुछ वैकेंसियाँ कुछ सालों में निकलती हैं, उसके बाद पेपर लीक हो जाते हैं, तो ये युवाओं के लिए रोज़गार की बहुत बड़ी समस्या हो गई है बीजेपी में।
ठीक है, रितेश, रोजगार को लेकर क्या बोलोगे?
मैम रोज़गार को लेकर मैं यही बोलना चाहता हूँ, जो काबिल होगा उसे रोज़गार ज़रूर मिलेगा। अगर आप पढ़ेंगे नहीं, आप मैं, मैं मैंने भी पढ़ाई करी है, मैंने भी रोज़गार के लिए काम किया है उतना, तब जाके तो मुझे रोज़गार मिला है। मैं तो अगर खाली सोचता, अगर ऐसे बैठ जाता कि मेरे को सरकारी नौकरी चाहिए, कि मेरे को सिर्फ इसी में जाना है, तो मैं, मैं तो मैं भी बेरोजगारी में काउंट होता।
अरे तो इतने पद खाली पड़े हैं तो वो भरने ही है ना, खाली थोड़ा रखने हैं।
मैम वैकेंसी निकल रही है और वैकेंसी निकल पेपर लीक मैम वो तो सरकारी का, सरकार का है, उस पर योगी जी ने का, कार्रवाई भी की है।
पेपर लीक हो रहे हैं लेकिन।
ऐसा नहीं है कि सरकार ने इसे नज़रअंदाज किया है, उस पर काम भी किया है, ठीक है। तो उसको रीशेड्यूल करवाया था, दोबारा पेपर लीक जब हुआ था तो उस पर दोबारा पेपर करवाए भी हैं।
निजीकरण जो हो रहा है दीपांशु,
दरअसल ये एक कहते हैं ना कि माफिया, जिस हिसाब से उत्तर प्रदेश के इकोसिस्टम में एजुकेशन माफिया हावी हुए हैं, चाहे पूर्वांचल हो, चाहे अवध हो, चाहे इनका एक बहुत बड़ा रैकेट है और कहीं ना कहीं इनके टचेस जो हैं सरकार के साथ हैं। मैं पूर्वांचल का जिक्र करूं और अवध का जिक्र करूं तो हमारे यहाँ बहुत सारे ऐसे कॉलेज हैं जिसका मैं नाम नहीं लेना चाहता उद्योगपतियों के, जिनका पूरा इकोसिस्टम ही बिजनेस इनका यही चलता है और उनका एक एक साल का रेवेन्यू ढाई ढाई तीन तीन सौ करोड़ रुपए का है। उनके एक हाथ में अगर उन वो चाहते हैं तो दो मिनट में पेपर लीक हो जाए, जो मन कहे वो करवा सकते हैं। सरकार को उनसे कहीं ना कहीं प्रॉफिट है, चाहे शराब माफिया हो, चाहे नकल माफिया हो, चाहे भू माफिया।
सबसे ज़्यादा माफिया तो मैम लेकिन बीजेपी के सबसे ज़्यादा माफिया तो कांग्रेस के राज्य में ही उड़ रहे हैं ना, जैसे अभी अतीक अहमद और क्या नाम है अ- अभी जो मुख्तार अंसारी, इन सबको तो पनाह तो कांग्रेस ने ही दी है, तो अब तो वो बाहर अपने पैर फैलाएंगे ही फैलाएंगे ना मैम।
मुख्तार अंसारी।
दरअसल क्या होता है कि हमारे यहाँ एक कानून होता है कि कहते हैं ना कि ओवरऑल आप किसी को एक हिसाब से जज नहीं कर सकते। अगर आप घर गिरा गिराने पे आ रहे हो, घर गिरा रहे हो, इनकाउंटर कर रहे हो, तो कानून बंद कर दो ना court, supreme court, high court, civil court की हमें आवश्यकता ही नहीं है। एक संविधान होता है, एक कानून होता है और एक सामाजिक समरसता होता है। ये आप कोई ये राजा तो हो नहीं, आप लोकतंत्र में हो ना, ये अधिकार जो है कानून को है। आप आप कस्टोडियल डेथ के मामले में देख लो, सबसे ज़्यादा हत्याएं यूपी में होती हैं, उस पर तो कभी नहीं बोलते हैं। आप कहते हो हम क्राइम पे कंट्रोल करेंगे, ठीक है, लेकिन आप एक समाज के दायरे में, संविधान के दायरे में रह के कंट्रोल करिए ना। आप गाड़ी पलटा दे रहे हो, ये गलत।
अगर अगर स, स, कानून के दायरे में ही देखा जाए तो सीएम भी एक कानून में ही आता है। जब एक तो इतने सारे केस पेंडिंग चल रहे हैं मैम हमारे कोर्ट में, ठीक है, उसके बाद भी जो आप बता रहे हैं जैसे क्या नाम है हत्याएं हो रही हैं इतनी, ठीक है, और हत्याओं पे जो हत्याएं कर रहे हैं उन पे बुलडोजर चल रहा है, तो क्या बुरा हो रहा है उनको, कम से कम सबक तो मिले।
तो फिर तो फिर बीएचयू की जो छात्रा थी जिसके साथ गैंगरेप हुआ था, उसके हत्यारोपियों पर अब तक बुलडोजर क्यों नहीं चला?
बीजेपी वाले इस मुद्दे पे बात भी नहीं कर रहे हैं और बार बार बोलते हैं सुरक्षा दे दी। ठीक है, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि सुरक्षित नहीं है, लेकिन अभी पूरी तरह से क्राइम खत्म नहीं हुआ है।
समय लगेगा, बदलाव बदलाव के लिए समय लगेगा। आपने सत्तर साल दिए हैं तो दस ही साल हुए भी थोड़ा सा इंतजार और कर लीजिए, मुझे ऐसा लगता है। सुशील, मुफ्त की रेवड़ियों की बात लगातार होती है कि मुफ्त की रेवड़ी जो है वो केजरीवाल देते हैं, तो पांच किलो राशन देना क्या ये मुफ्त की रेवड़ी नहीं है?
जी मैम, जो पाँच किलो राशन की अगर बात की जाए तो इस टाइम जब ये कोरोना ख़त्म हुआ है, इस टाइम सबको लगता है कि पाँच किलो दे रहे तो एहसान कर रहे हैं मोदी जी हम पे, चाहे पाँच किलो में क्या होता है। अगर मैम मैं बात करूँ, मैं एक छोटे से गाँव से बिलोंग करता हूँ, तो अगर वहाँ की मैं बात करूँ तो हमारे साथी और बहुत लोग, हम लोग इधर दिल्ली वगैरह में थे, हम लोग यहाँ से पैदल जब घर गए थे तो खाली पाँच किलो राशन ही नहीं मिला था। जितने लोग कोविड वो कोविड शील्ड हुए थे, मतलब उनको सबको राशन, रहने का और पानी खर्चा सब कुछ मिलता था जब वो को क्वारंटाइन थे उस टाइम। और दो साल का जो कोरोना काल था मैम, उस टाइम पाँच पाँच किलो जो राशन महीने में जब दो बार मिलते थे तो लेने के लिए ना सब बंदे जाते थे। ऐसा नहीं है कि जो अगर उसकी बुराई करता था तो मैं नहीं लूँगा उसको।
तो फ्री की चीज़ किसको नहीं चाहिए?
तो मैम वो तो बात है, लेकिन उस टाइम लॉकडाउन में कितना सहयोग हुआ।
बुराई भी क्यों करे? जब फ्री की चीज़ नहीं चाहिए तो मैम उसको ना लें।
मैम मैं कहता हूँ, मैं मैम मैं कहता हूँ अगर वो चीज़ अगर गलत नहीं है तो गलत बोलो मत,
अगर आपको इतनी ज़्यादा बीजेपी से दिक्कत है, अगर बीजेपी से इतनी ज़्यादा दिक्कत है तो उस चीज़ को मत लें।
तो फिर अरविंद केजरीवाल क्या कर रहे हैं?
उसको गलत।
गरीब महिलाओं के लिए बस में मुफ्त यात्रा करवा रहे हैं। जो पंद्रह हजार दस हजार रुपए आदमी कमाता है वो बिजली खर्च नहीं कर रहा है, जीरो कर रहा है, तो इसमें गलत क्या है फिर बताइए?
तो मैम उन्होंने आज औरों के लिए क्या महिलाओं के लिए क्या है ना हर चीज़, लेकिन हम जब बिजली पानी फ्री की है और क्या नाम है, हाँ तो मैम मैं भी ट्रैवल कर चुका हूँ लोकल में वहाँ के, तो महिलाओं के लिए तो बस फ्री है, लेकिन सब पे क्या है उन्होंने सारी सीटों पे महिलाएँ रिजर्व कर रखी हैं।
हर चीज नहीं की है, बिजली का बिल महिलाओं के लिए, पानी महिलाओं के लिए, सब इस्तेमाल करते हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। बस में मैंने भी ट्रैवल किया है। अगर आप आगे की एक तरफ की सीटें देखेंगे तो वो महिलाओं के लिए, बाकी की दूसरी साइड अगर आप देखेंगे तो वहां पर दो आगे की सीटें आरक्षित है।
मैम हमें ज़बरदस्ती उठा दिया जाता था।
ऐसा नहीं है। चलिए वो थोड़ा पर्सनल हो जाता है, वो जबरदस्ती उठाना वो सारी चीज़ें, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि स्कूल जो है वो बहुत बेहतर हुए हैं, गवर्नमेंट स्कूल दिल्ली में।
हाँ मैम ये मैं मानता हूँ कि दिल्ली के सरकारी स्कूल अच्छे हुए हैं, क्योंकि मैं सरकारी स्कूल से ही पढ़ा हूँ, तो दिल्ली के सरकारी स्कूल बेटर हुए हैं और उनकी शिक्षा भी बहुत अच्छी हुई है।
मेरे ख्याल से तुम बेहतर जानते हो।
इस चीज़ को लेकर आप बोल सकते हैं।
देखिए, केजरीवाल दिल्ली में ऐसा नहीं है कि काम नहीं कर रहा है, काम कर रहा है, लेकिन जब वो काम करते हैं बीच बीच में कोई ना कोई ऐसी बात आ जाती है कि रोक दिया जाता है। अगर उनको प्रॉपर तरीके से काम करने देना तो दिल्ली की जनता बिल्कुल उनको बहुत
हाँ, मेगा मेगा एक पे एक फ्री अब नहीं चाहिए, बहुत हो गया। बहुत दिल्ली की जनता, हमारा देश का युवा वैसे ही भी धुएं की तरफ उड़ता हुआ जा रहा है, हमें कोशिश करनी है उसे रोकने की।
अगर मैम
अगर केजरीवाल को ज्यादा मौका देंगे तो हो सकता है ना कि फिर से शराब घोटाला हो जाए।
हो सकता है, हो सकता है। देखो अभी तक लेकिन कोई ऐसा प्रूफ नहीं आया। देखिए जब जब तक प्रूफ नहीं आता, ऐसे तो उन्होंने मनीष जी को भी अंदर कर रखा है, सिसोदिया को, अभी तक उसका भी प्रूफ नहीं दिया है, इतने टाइम से अंदर कर रखा है।
मैं इनकी एक बात मैम काटना चाहूंगा, इन्होंने एक बात बोल रही है कि उनको पूरी तरीके से काम नहीं करने दे रहे केजरीवाल जी को।
ठीक है,
मैम कांग्रेस की भी तो सरकार है कर्नाटक साउथ साइड, तो और झारखंड में क्या नाम है हेमंत सोरेन जी की भी सरकार है, वो भी तो काम कर रहे थी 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 तो उस टाइम पे वो भी तो काम कर रहे थे, तो उनको तो तकलीफ नहीं थी उस चीज को लेके।
हेमंत सोरेन की सरकार नहीं है।
तो दिल्ली
मैंने अभी दिल्ली की बात करी है, दिल्ली और उड़ीसा में फर्क है।
दिल्ली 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 एक मिनट, दिल्ली दिल्ली अलग है, दिल्ली में सेंट्रल गवर्नमेंट भी है और दिल्ली में दिल्ली गवर्नमेंट भी है।
दिल्ली के अलावा भी दुनिया है।
बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जो सेंट्रल वाले करते हैं, बहुत सारे ऐसे होते हैं दिल्ली सरकार के हित में होते हैं, लेकिन मोस्टली जब वो बिल पास किया गया तो एलजी के दायरे में बहुत सारी चीज़ें आ गई हैं, दिल्ली सरकार के हाथ में बहुत कम चीज़ें बची हैं। थोड़ा सा हमें और इस पर काम करने की ज़रूरत है, थोड़ा सा और बढ़ाने की ज़रूरत है नॉलेज, दिल्ली को और अच्छे तरीके से समझें क्योंकि चुनाव आ रहा है। सचिन के पास क्या कुछ बचा नहीं है कहने के लिए? सचिन, आपसे तो हमें बहुत उम्मीदें हैं, आप पे ही तो देश आपके कंधों पे टिका हुआ है, क्योंकि एक भारत ही ऐसा है जिसमें सबसे ज़्यादा बड़े पैमाने पर युवा इस वक्त हैं।
तो मैम जैसे आप कह रहे हो कि हमारे देश में दुनिया के सबसे ज़्यादा युवा हैं और ये हमें पता है है ना? और चाइना सबसे बुढ़ा देश है, वो फिर भी डेवलप कर रहा है। तो आप ऐसे देश में अगर एक पचास साल के आदमी को युवा बुला रहे हो तो सबसे बड़ी हमारी ये शर्मिंदगी है।
तुम चाइना से कंपेयर कर रहे हो हमारे देश को, हम चाइना को पूरी तरह से बॉयकॉट कर चुके हैं उसके बावजूद।
हम चाइना को बॉयकॉट कर चुके हैं, लेकिन इंडिया का अभी तक सबसे बड़ा जो हमारा वो करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं, वो अभी चाइना ही है। दो साल के बाद चाइना वापस आ चुका है और वो टॉप पे है, यूएस उसके नीचे जा चुका
ठीक है, ठीक है। आ, क्या तुम्हें पता है कि आ, बाहर जितने भी भारतीय हैं सबसे टॉप कंपनी पे टॉप पर बैठे हैं, कोई सीईओ पर है, कोई डायरेक्टर पद पे है, क्या तुम जानते हो इस बात को?
है। यस मैम, बिल्कुल माइक्रोसॉफ्ट है और अब सारी जितनी बड़ी कंपनीज उनमें अच्छी अच्छी पोस्ट पे इंडियंस ही हैं सिर्फ।
तो तुम ऐसे कैसे कह सकते हो कि भारत का युवा जो है दूसरी कंट्रीज डेवलप करिए, भारत हम पांचवी अर्थव्यवस्था ऐसी हो गई क्या?
हम पांचवी अर्थव्यवस्था इसीलिए हो गई क्योंकि हमारे इतनी बड़ी पॉपुलेशन है। हम सिर्फ पैसा हमारा ज़्यादा लोगों से आता है, हमारा ज़्यादा पैसा नहीं आता है, ज़्यादा लोगों से पैसा आता है। फ़र्क दोनों चीज़ों में होता है।
ज्यादा लोगों से पैसा आता है, ज्यादा पैसा नहीं आता है, ये कह रहे हो तुम?
सभी लोग सभी लोग डेवलप नहीं हो रहे हैं, लेकिन लोग डेवलप हो रहे हैं। अमीर अमीर बन रहा है
एक तरफ तुम कहते हो, एक तरफ तुम कहते हो कि सरकार बहुत अच्छा कर रही है, कांग्रेस कुछ अच्छा नहीं कर रही, एक तरफ तुम कह रहे हो कि अमीर अमीर बन रहा है, गरीब गरीब बन रहा है। अरे एक साइड रहो ना सचिन,
एटलीस्ट सरकार हमारे लिए काम तो कर रही है, एटलीस्ट सरकार हमारे लिए काम तो कर रही है।
केजरीवाल मत बनो।
केजरीवाल जेल में ही रहते हैं और वही ठीक है।
केजरीवाल जेल में रहते, केजरीवाल वही ठीक है, ठीक है। अभी जिक्र किया सौरभ, क्योंकि सचिन ठीक है युवा है, अभी बच्चा है, उसको उतना नहीं, राजनीति में शायद उतना नहीं है, बट हाँ मैं ये कहूँगी कि जैसा सचिन ने कहा कि हमारा जो देश है युवा तो बहुत सारे हैं, लेकिन चाइना जो है वो बहुत ज़्यादा डेवलप कर रहा है। भारत क्या दस सालों में डेवलप नहीं किया है? मेरे ख्याल से कि अगर पांचवी अर्थव्यवस्था हम बने हैं और तीसरी हम बनने जा रहे हैं, तो यानी कि हमारे देश में बहुत कुछ अच्छा हुआ होगा शायद इसी वजह से।
बिल्कुल, बहुत कुछ अच्छा हुआ है और सबसे बड़ी बात ये कि जो पहले साइंटिस्ट वगैरह मारे जाते थे, पता नहीं लगता था। आज के हमारे भारत में बाहर के लोगों को, को बुलाया जाता है कि आइए आप हमारे देश में डेवलप कीजिए। और प्लस हमारे देश के जो बड़े बड़े साइंटिस्ट हैं, डॉक्टर अभी हमारे देश में रह रहे हैं, अब बाहर जाना वो पसंद नहीं करते। पहले जो है उनकी मौतें ऐसी हो जाती थी भयानक कि उनको पता नहीं लगता था कि कहाँ उनकी डेड बॉडी है, कहाँ उनके लोग हैं। ना उनके परिवार को न्याय मिलता था, ना किसी को मिलता था। आज के टाइम यह है कि लोग जा नहीं रहे हैं, लोग यहाँ पे रुक के आगे की चीज़ें डेवलप कर रहे हैं, बढ़ रहे हैं आगे, क्योंकि इंडिया को देख रहे हैं कि आने वाले भविष्य में इंडिया, भारत बहुत आगे जाने वाला है।
हम्म।
ठीक है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जब इंदिरा गांधी हमारी प्रधानमंत्री हुआ करती थी तब राकेश शर्मा गए थे और उन्होंने बात की थी और वो वीडियो और ऑडियो जो है ना वो आज भी मुझे अंदर से एकदम रोंगटे खड़े कर देता है, गूज बम्स ला देता है, इतना सुंदर वो वीडियो। इंदिरा गांधी ने पूछा था नीचे से कि हमारा भारत कैसा दिखता है, तो वहाँ से राकेश शर्मा ने, क्योंकि आवाज़ थोड़ा सा वैसा हो रही थी लेकिन हाँ समझ में आता है, उन्होंने कि हमारा भारत सबसे ज़्यादा खूबसूरत दिखता है, सारे जहाँ से ऐसा हिंदुस्तान हमारा। मुझे ऐसा लगता है कि डेवलपमेंट हमारा आज़ादी के बाद से हमारे देश में सुई तक नहीं बनती थी, हमने यहाँ तक हम लेकर आए 2014 तक। 2014 के बाद से हमने टेक ओवर भाजपा ने किया, यानी कि एनडीए सरकार ने किया और 10 साल से कर रही है। मुझे ऐसा लगता है कि योगदान हर किसी का है। दीपांशु, मैं सही हूँ?
हाँ, जाहिर सी बात है कि क्योंकि अगर देखा जाए कि जिस हिसाब से लोग कहते हैं कि नेहरू ने सत्तर सालों में कुछ नहीं किया, कांग्रेस ने किया, मैं कहता हूँ उसी दस सालों में सॉरी सत्तर सालों में एनडीए की भी एक बार पाँच साल की सरकार थी, जनता दल की भी सरकार रही है जिसमें चंद्रशेखर भी रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर से लेके तमाम लोग रहे, मोरारजी देसाई तक ले, तो सबने अपने अपने हिसाब से योगदान किया था।
हाँ।
लेकिन जिस हिसाब से पिछले द, दस सालों में किसी एक हीरो को एक विलन की तरह रिप्रेजेंट किया गया, ये गलत हुआ है। क्योंकि देश को बनाने में जितना योगदान इस समय मोदी जी का है, उतना ही योगदान हमारे नेहरू का भी था, क्योंकि एक सशक्त भारत चाहिए था उस समय देश को, और उन्होंने आई I am दिया, आई I T दिया, भाखड़ा नंगल बाँध दिया, और तमाम सी चीज़ें रेल से लेके बेल गेल तक जितने भी होते हैं सब कुछ कांग्रेस ने दिया।
अच्छा ठीक है दीपांशु, एक आखिरी एक आखिरी सवाल तुम लोगों से पूछ लेती हूँ, उसके बाद फिर एक सवाल मैं दिव्यांशु से करूंगी। लेकिन एक सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है राम मंदिर को लेकर, क्योंकि प्राण प्रतिष्ठा हुई 22 जनवरी 2024, हमने लंबी लड़ाई लड़ी साढ़े पाँच सौ साल, उसके बाद ये बड़ा फैसला आया। मैं तो बहुत खुश, देश बहुत खुश, मेरे घर वाले बहुत खुश, मेरे ख्याल से यहाँ सब बहुत खुश होंगे, बहुत ज़्यादा। क्या लगता है इससे हमें हिंदू मुसलमान नेताओं को करने का मौका मिल गया इस चीज से, और इससे क्या भाजपा को फायदा होने जा रहा है? यस और नो में आंसर दीजिएगा दीपांशु।
नहीं, जाहिर सी बात है कि अगर मंदिर बना है अच्छी बात है, क्योंकि धर्म जो होता है एक बहुसंख्यक आबादी हो या चाहे वो सबके लिए एक अपना प्रिय होता है, धर्म चाहे जो भी हो। और मुझे जहाँ तक लगता है सबकी सब सभी धर्मों में आस्था होती है, चाहे जो हो, और कुछ लोगों को अच्छा भी लगा होगा, कुछ लोगों को बुरा भी लगा होगा, कुछ लोगों को राजनीति करने का मौका मिला, लेकिन शायद इस पर राजनीति नहीं होनी चाहिए, चाहे जिस हिसाब से विपक्ष का जो भी रवैया रहा हो, मैं एग्री नहीं करता हूँ, लेकिन ये है कि एक बड़ा तबका जो है इससे इन्फ्लुएंस हुआ है और वो खुश भी हुए हैं।
ठीक है सौरभ, क्या लगता है अगर बीजेपी ना होती तो राम मंदिर ना बन पाता?
देखिए, इसको भारत देश के आज़ाद होने के बाद इसको मुद्दा बनाया गया है। सबसे बड़ी चीज़ थी कि चीज़ें दोनों आपस में बैठ के हिंदू मुसलमान दोनों समझ सकते थे और दोनों ये बहुत अच्छे तरीके से जानते थे कि दूसरा बंदा आके यहाँ पे मस्जिद बनाया और चीज़ें ढांचा बनाया एक तरीके से, ठीक है।
इसको पहले चीज़ें हो जानी चाहिए थी, लेकिन इन चीज़ों को राजनीतिक गलियारों में घुमाया गया और इसके पीछे कितनी जाने गई, कितने लोग लड़े और आज तक लड़ते हुए चले आ रहे हैं। आप भी राम मंदिर बनने के बाद भी चीज़ें शांत नहीं हुई हैं, लोग आज भी इसके पीछे लड़ रहे हैं, राजनीतिक चल रही है।
हाँ, अभी भी आवाज़ें उठ रही हैं। ठीक है, बिल्कुल सही, सौरभ ने बिल्कुल सही कहा। तुम्हें क्या लगता है राम मंदिर बना है तो इस मुद्दे को धर्म से ना जोड़कर राजनीति में ज़्यादा लाया जा रहा है?
नहीं मैम, मुझे ऐसा नहीं लगता है, क्योंकि मस्जिद का भी पैसा पास हो गया है, लोन पास हो गया है बनने के लिए, ऐसा तो मुझे नहीं लगता है।
हम्म।
क्योंकि मतलब जैसे कार सेवकों की हत्या हुई है कांग्रेस के टाइम पर, तो अगर कांग्रेस के टाइम पर तो मतलब अगर चाहती तो सरकार कुछ और भी कर सकती थी, हत्या को रोक भी सकती थी।
हम्म। कल्याण सिंह
कल्याण सिंह मैम, हाँ मैम, सीएम की बात, पीएम नहीं बात मैम, वो कल्याण सिंह सीएम थे और उनके नाम से एक रोड कर नाम रखा गया, इन उनका बहुत बड़ा।
सीएम थे वो। पर जब कार सेवकों पर गोली चली तो कल्याण सिंह नहीं थे, मुलायम सिंह थे।
तो मैम ये नहीं बता रहे हैं, मतलब ये कह रहे हैं कि मतलब उनकी सरकार थी, उसके बाद राम मंदिर के लिए उन्होंने अपना मतलब योगदान बहुत बड़ा दिया है और उनके नाम पर मतलब थोड़ा बहुत।
योगदान दिया। कल्याण सिंह को जो रिस्पेक्ट मिलनी चाहिए थी वो रिस्पेक्ट नहीं मिली, ये तुम कह रहे हो, और ये बात हमेशा से उठती आई है। सुशील, क्या लगता है राम मंदिर को मुद्दा बनाया गया है, सिर्फ धर्म का मुद्दा था, धर्म पर छोड़ देना चाहिए था, लेकिन हमने खूब राजनीति की। राम मंदिर बनने से खुशी हुई है, हाँ या ना?
मैम
बस
मैम बहुत खुशी हुई है राम जी मैम।
राम मंदिर बनने से, ठीक है,
मैम कल्याण सिंह राम मंदिर के लिए इस अपना इस्तीफा भी दे दिए थे, तो उसी उसी के मुद्दे पर मतलब सोचने वाली बात है कि उनको जो मतलब इज्जत मिलनी थी उस नहीं मिल रही है।
हम्म, बिल्कुल सही कहा, वो नहीं मिल पाई है। ठीक है, मुझे ऐसा लगता है कि राम मंदिर एक धर्म का मुद्दा था, लेकिन हाँ कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जब उसका राजनीतिकरण कर दिया जाता है तो वो चीज़ें संवैधानिक तौर पर कोर्ट में चली जाती है और कोर्ट का फैसला सर्वोपरि होता है, उससे बड़ा कुछ भी नहीं है। रितेश, राम मंदिर धर्म का मुद्दा था लेकिन बीजेपी ने खूब भुनाया।
मैम बीजेपी ने एक गड़े मुर्दे को उठाया है और उसको एक रास्ता दिया है कि वो चीज़ पूरी हो जाए, क्योंकि अगर कांग्रेस चाहती तो उस टाइम पे ही सुलह करवा के हिंदू मुसलमान में और बनवा देती मस्जिद, क्योंकि वो वो चीज़ थी, ठीक है, वो चीज़ मुद्दा था जिसके पीछे बहुतों की जानें गई हैं, बहुत से राजनीति आई है और बहुत राजनीति खेली गई है इन सब चीज़ों को लेके।
तो क्या तो क्या राम मंदिर और बाबरी मस्जिद के टाइम पर सिर्फ हिंदुओं की मौत हुई थी, मुसलमान नहीं मारे गए थे?
नहीं मैम, मुसलमान नहीं मारे गए मैम, ऐसा नहीं कह सकता, ऐसा नहीं कह सकता उस टाइम पे मारे गए थे, लेकिन वो शुरुआत तो उन्हीं ने की थी ना, मुलायम सिंह ने थी, हिंदुओं को मरवा के पूरे कार सेवकों पे गोली चलवा दी, बल्कि वो तो शांतिपूर्ण आंदोलन कर रहे थे कि जिनसे उनके बात रखी जाए वो तो अपना पक्ष रख रहे थे।
एक भी मुसलमान नहीं मारा गया बाबरी विध्वंस के टाइम?
जब उन्होंने देखा कि अब बात से बात नहीं बन रही है तो उन्होंने चढ़ाई कर दी सीधा मैम, तो वहीं पे मुद्दा खत्म हो सकता था, बट इन्होंने क्या करा, अपने राजनीतिक फायदे को भटकाया।
मुद्दे को भटकाया। ठीक है, सचिन, राम मंदिर बनने से कितने खुश हो?
राम मंदिर बनने से बहुत खुश है, लेकिन इसे मुद्दा मेन बीजेपी ने नहीं बनाया, इसे मुद्दा बनाया विपक्ष ने, उसमें ना जाके कि ये एक मोदी का वो है, लाइक बीजेपी का कोई फंक्शन हो रहा है और ये इवेंट हो रहा है।
तो तुम्हें ऐसा नहीं लगता कि जो हमारी माननीय राष्ट्रपति महोदया हैं द्रौपदी मुर्मू, वो पहले भी उन्हें इनविटेशन देना चाहिए था, वो बाद में आके राम मंदिर के दर्शन कर रही है।
ऐसा कुछ नहीं, उन्हें इनविटेशन दिया गया एक तो एक तो वो राष्ट्रपति इसलिए उन्हें दिया गया, उन्हें बुलाया गया और उन्हें मेन गर्भगृह में अंदर ले जाके उनसे पूजा करवाई गई। ऐसा कुछ नहीं है कि लेकिन फ़र्क उसमें कुछ नहीं है, पहले या बाद में बुलाया तो गया, कांग्रेस वाले तो आए ही नहीं, बाकी पार्टीज तो आई नहीं, विपक्ष तो आया ही नहीं।
बाद में?
उन्हें राम मंदिर से प्यार नहीं, उन्हें खुशी नहीं है राम मंदिर बनने।
सारे बिजनेसमैन हमारे, सारे उद्योगपति, जितने भी बड़ी बड़ी हस्तियां हैं हमारी, आलिया भट्ट, रणवीर सिंह, ये तमाम लोग वहाँ पहुंचे थे, लेकिन हमारे जो शंकराचार्य हैं वही वहाँ पर मौजूद नहीं थे।
शंकराचार्य जो थे उन्हें पहले से ही दिक्कत थी इसमें और उन्हें लंबे टाइम से चले आ रहे, उन्हें बीजेपी से लंबे टाइम से बहुत दिक्कत है,
कोई तो वजह होगी। बीजेपी से नहीं, उन्हें प्राण प्रतिष्ठा से दिक्कत थी, क्योंकि वो वो या राम
टाइम से पहले हो रही थी।
मैम वो अपने टाइम से हाँ उनके उनके अनुसार प्राण प्रतिष्ठा नहीं हो रहा था।
नवमी पे ना होकर पहले हो रही थी इसलिए, और इसी वजह से इस पूरे मुद्दे को राजनीतिक एक तमगा पहनाया गया। मोनिका, तुम खुश हो राम मंदिर बनने से? क्योंकि मैं तो बहुत खुश हूँ।
हाँ जी अ, ये जैसे कि उन्नीस सौ उनचास से लेके अ, हिंदुओं को इसमें हक मिला है और तब से लड़ाई करते आ रहे थे जिसमें बहुत लोगों की जानें भी गईं और बीजेपी की सरकार में आके अ, यहाँ पे ये सफल हुआ है लोगों की लड़ाई और राम मंदिर बना है।
बस मोनिका, बात इतनी है कि बीजेपी की सरकार में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया, इसलिए श्रेय बीजेपी पर जाता है, वरना ऐसा नहीं है कि राम मंदिर कोई बनवाना नहीं चाहता था या मस्जिद के लिए कोई जगह, क्योंकि बराबर पार्टीशन हुआ है। ऐसा नहीं है कि राम मंदिर बनाए तो मुसलमानों के लिए कुछ नहीं, मुसलमानों के लिए बाकायदा मस्जिद के लिए जमीन।
आने वाले समय में मैम मथुरा और वाराणसी के भी मुद्दे उठने वाले हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
आने वाले समय में मथुरा और वाराणसी के भी मुद्दे उठने वाले हैं, तो उन पे भी कार्रवाई हो रही है। ज्ञानवापी मस्जिद का मतलब आधे आधा हो चुका है और मथुरा की भी चल रही है ईदगाह पे।
ठीक है दीपांशु, बहुत जल्दी से।
आपने शुरू में कहा था ना दस साल में क्या बदलाव हुआ है, और मैं शुरू की लाइन को इसके साथ ऐड करना चाहता हूँ कि दस साल में यही एक बदलाव हुआ है देश में कि एक पॉलिटिकल पार्टी, एक खास आइडियोलॉजी, ठीक है, गांधीज़म को एक विलन की तरह रिप्रेजेंट किया गया है, वही हुआ है जो आप फ्लुएंस में देख रही हैं, एक टैग लगा दिया गया है। जैसे इन्होंने कहा ना कि शुरू में ये राजनीति, आपने कहा कि इस पे राजनीति की गई, वास्तविकता सच्चाई तो ये है, राजनीति जो होती है ना वो यहाँ पे धर्म की होती है, लेकिन राजधर्म की राजनीति नहीं हुई यहाँ।
मैम इनकी बात मैं काटना चाहूँगा।
नहीं होती है, बिल्कुल सही बात है, बहुत जल्दी से।
इन्होंने बोला कि गांधी गांधी जी की जो विचारधारा है उनको काट रही है, बट गांधी जी ने ही देश डिवाइड किया था, क्योंकि भीमराव अंबेडकर जी ने जब संविधान बनाया था मैम, उन्होंने देश को बांटा नहीं था, उन्होंने अपना देश आज़ाद करवाया था, लेकिन उन्होंने क्या करा कि देश बंटवा दिया मैम। तो उन वो उनकी विचारधारा पे क्यों चलेगा जो देश बंटवाने का काम करते हैं? पता लगे हमारे हाथ से कश्मीर चला जाए।
तुम गांधी विरोधी गोडसे के हक में हो, ठीक है।
मैम गांधी विरोधी नहीं, नो मैम, उनके हक में नहीं है, बट जो चीज़ है वो चीज़ है सच।
राम मंदिर पर हम चर्चा कर रहे हैं, राम मंदिर बनने से तुम कितनी खुश हो?
बहुत खुश हूँ, ठीक है, अच्छी बात है राम जी आए, बट मेरे हिसाब से वहाँ पे ना तो मस्जिद होनी चाहिए थी, ना तो मंदिर होना चाहिए था। इतने साल तक जो चलता रहा, मेरे हिसाब से कुछ ऐसी चीज़ होनी चाहिए थी जैसे स्कूल या हॉस्पिटल, ऐसी चीज़ खुलवा देनी चाहिए थी ताकि इतना वो ही नहीं होता। बीजेपी बार बार कहती है कि रामलला को
क्या अमृतसर के स्वर्ण मंदिर पर भी तुम ऐसे ही विचार रखोगी?
नहीं, मैं ये नहीं कह रही हूँ, मेरे हिसाब से ये है कि भगवान जी को, ठीक है, सबका एक अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यू होता है। मेरा एक पॉइंट ऑफ व्यू है, उनको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, मेरा ये पॉइंट ऑफ
तो तुम्हें ऐसा लगता है कि भगवान जी हैं तो मूर्ति पूजन मेरे ख्याल से तुम्हें ऐसा लगता है कि नहीं होना
ठीक है, उनका मूर्ति पूजन ठीक है, द- अ, अ, मैं ये भी मानती हूँ, ठीक है, बहुत खुश हुई हूँ मैंने खुद यहाँ पे अ, अ, जब दिए जलाए हैं बाईस जनवरी को, ऐसा कोई ऐसी चीज़ नहीं जो मैंने नहीं किया।
दिए जलाए थे।
ठीक है, मैं राम राम जी की, मैं भी हिंदू हूँ, मैं ऐसी चीज़ें नहीं करती हूँ, लेकिन बार बार एक ही चीज़ को राजनीति उसमें पॉलिटिक्स में लाना, मुझे वो बात भी अच्छी नहीं लगती।
ठीक है मेघा दिव्यांशु कुछ कहना चाह रहा है। दिव्यांशु, क्योंकि तुमसे सबसे कम बात हुई है, पता नहीं क्यों तुम बोलना नहीं चाह रहे हो या बच रहे हो बोलने से। मैं चाहती हूँ कि युवा बोले, युवा नहीं बोलेंगे तो फिर कैसे देश चलेगा?
तो मैम मैं ये कहना चाहूँगा, राम मंदिर के आने से मैम हमारा जो हिंदुत्व होता है, मतलब जो क्या कहते हैं हमारी
बच्चों ने पहचाना है, बच्चों ने जाना है कि हिंदुज्म क्या है, हमारी संस्कृति सनातन क्या है, ये कह रहे हो तुम।
अभी के टाइम में बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस मतलब हुए हैं।
लेकिन तुम्हें ऐसा नहीं लग रहा कि हम सनातन को जानते जानते एग्रेशन में इतने आ रहे हैं कि हम उसके आगे कुछ नहीं दिख रहा?
ये गलत ये गलत ये गलत बात है अगर आप इसे एग्रेशन के तौर से अगर आप ले रहे हो तो, क्योंकि अभी के टाइम में मतलब जितने लोग अभी के जो युवा हैं उन्हें ज़्यादा पता नहीं था हमारे हिंदुइज्म के बारे में।
अगर हम सोशल मीडिया पर देखें तो
राम मंदिर आने के कारण और बीजेपी के सरकार में बहुत ज़्यादा मतलब बजरंग दल हमारे यहाँ है,
पता चला है, लेकिन हिंदू हिंदू कट्टरता कट्टरता बढ़ी है, ये कह रहे हो तुम।
बजरंग दल आए, हाँ हाँ, हिंदू हिंदू कट्टा वो भी बढ़ गया और क्या कहते हैं बजरंग दल आए तो जिसके कारण हमें बहुत ज़्यादा हिंदुत्व को बढ़ावा मिला है।
चलिए ठीक है दीपांशु, बहुत जल्दी से प्लीज।
मैं बता रहा हूँ, पहली चीज़ तो जो हिंदुइज्म है और हिंदुत्व, ये दोनों डिफरेंट डिफरेंट आइडियोलॉजी है। हिंदुत्व जो है, हिंदू हिंदुत्व ये सावरकर की आइडियोलॉजी थी और जो हिंदुइज्म थी ये गांधी की आइडियोलॉजी थी। और हिंदुत्व तो किसी पहचान की मोहताज नहीं है, सीधी बात
सनातन अनादि है, अनंत काल से है।
है। मैं इसकी बात कर रहा हूँ, जब अशोक सम्राट थे इस देश में, शासन था, तो जब उन्होंने बौद्ध धर्म अपनाया तो एक तरफ से हिंदुओं का कत्लेआम किया, तमाम मंदिर तोड़े गए, बौद्ध मठ बनवाए गए, लेकिन।
मुझे ऐसा लगता है दीपांशु, क्योंकि तुम्हारी बातें बहुत ही आ, हम मैं मिथोलॉजी से जुड़ी हुई है, तो मुझे ऐसा लगता है कि कल भी हम इस पर चर्चा बहुत बेहतर तरीके से कर सकते हैं, क्योंकि अभी समय भी पूरा हो रहा है, बहुत सारे मुद्दों पर हमने बात की। दीपांशु, कल मैं ज़रूर मिथोलॉजी पे बात करूंगी, क्योंकि जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, मंदिर मस्जिद सब पर बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पीयूष हमारे साथ है, पीयूष इंटर्न है हमारे एमसीआर में, और अभी इन्होंने टेंथ किया है कि ट्वेल्थ किया है? अभी पीयूष ने ट्वेल्थ पास किया है और बहुत शांत है, अभी सीख रहे हैं। पीयूष, क्या लगता है किसकी सरकार आने वाली है?
जी मैम भाजपा की ही सरकार आएगी।
भाजपा ही क्यों चाहिए?
बस।
बस भाजपा ही चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। ठीक है,
मोदी जी का चेहरा पसंद है, मेरे बहुत सर्वों में से देखा, अरे हमें मोदी जी बहुत पसंद है, तो इसीलिए।
हर हर मोदी घर घर मोदी, हर हर मोदी घर घर मोदी।
मोदी जी, हाँ ठीक है।
जैसे मैम ने बताया कि वहाँ पर कोई कॉलेज या कुछ और होता मंदिर की जगह पर तो मैम हम बताना चाहते हैं कि मैम अगर वहाँ पर इस मंदिर ही बना है उसमें भी काफ़ी लोगों को रोज़गार मिला है। और जैसे आप बता रही थी पहले कांग्रेस के टाइम पर तीन सौ कॉलेजेस थे अब आठ सौ कॉलेजेस है तीन।
मेरा मुद्दा ये रोजगार का नहीं है कि वहाँ पे रोजगार मिलना चाहिए था या
जैसे बता आप जैसे बता रही थी कि मतलब राम मंदिर को राम मंदिर को छोड़कर बाकी जगह तो कॉलेजेस बने हैं।
नहीं, मैं कॉलेजेस की बात ही नहीं कर रही हूँ, मैं तो ये कह रही हूँ कि विकास हुआ है और मैंने ये नहीं बोला कि वहाँ रोजगार नहीं मिला। मेरा बस एक ये पॉइंट था कि ठीक है, अगर तो रामलला सबके दिल के अंदर पहले से ही है, ये तो नहीं है कि जब बीजेपी रामलला लेके आए उससे पहले कोई नहीं पूछता था रामलला को। अरे मैं तो हर दिवाली पे पूछती थी।
मैम पूछता था पर इतना कोई नहीं जानता था। मैम आज पहले टाइम पर किसी बच्चे से पूछ लो अयोध्या नहीं जानती थी पहले। जब से चौदह से।
अयोध्या को अयोध्या को जाना किस नाम से जाता है मैम? अयोध्या फ़ेमस ही सिर्फ़ राम जी के उससे है। अगर अयोध्या का नाम निकलता तो आपके दिल में खुद राम जी का नाम आ जाता, तो वहाँ पे अगर उनकी छवि ना बने तो क्या फ़ायदा अयोध्या का?
अभी जो पटना का हनुमान मंदिर है वहाँ से हार्ट अटैक हॉस्पिटल चलता है कई लोगों को खाना खिलाए जाते हैं ठीक है। एक मंदिर से पता नहीं कितने हॉस्पिटल खुल सकते हैं पता नहीं चीज़ हो सकती।
बहुत सारी चीजें सही बोला, ये तुमने सही बोला है।
मैम मैं कहना चाहूँगा ये मैम ने अभी बात मतलब उठाया कि वहाँ राम मंदिर की जगह पे वो वो कॉलेज या हॉस्पिटल वगैरह कुछ भी। मैम मैं अभी मैं अभी तक मैं अपनी छोटी उम्र में ही बहुत जगह मैं घूमा हूँ और मैं अगर बात करूँ गुरुद्वारे की चाहे मंदिर की तो जो बालाजी तिरुपति मंदिर है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ वो वो के कैंसर का वो हॉस्पिटल चलाता है। और मैं मैं बात गुरुद्वारे की भी करता हूँ। मेरे यहाँ का सबसे बड़ा गुरुद्वारा कौड़ियाला घाट साहब गुरुद्वारा है, हर बंदा जानता है। वो इतने बड़े बड़े स्कूल चला रहा है, फ्री में खाना, सेवा, हर चीज़, दवाइयाँ, कैंपिंग करवाता है।
ठीक है, बस बस प्रॉब्लम ये है कि राजनीतिकरण हर चीज का किया जाता है, चाहे वो मुद्दा कुछ भी हो। अब देखिए लास्ट में मैं, क्योंकि अ, हमारे खाने पीने का ख्याल, हमारी चाय का ख्याल, जब हमारे सर में दर्द होता है, बड़ी बड़ी खबरें जब हमारे पास आती हैं, चर्चा करके जब हम लौटते हैं तो यही हमारा ख्याल रखते हैं, तो इनसे पूछना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। दीपक भैया, क्या लग रहा है, भाजपा अच्छा कर रही है कि राहुल गांधी को मौका तो एक बार मिलना ही चाहिए, हमें देखना है भाई कैसे देश चलाएंगे वो।
नहीं मैम भाजपा अच्छा कर रहे हैं।
भाजपा ही अच्छा कर रहा है, किसी और को मौका नहीं मिलना चाहिए?
जी मैम। नहीं बिल्कुल जो काम करेंगे उसको ही मौका मिलना चाहिए ना।
जब मोदी जी रिटायर हो जाएंगे तब?
मैम वो अलग बात है हो या ना हो।
कभी तो रिटायर होंगे।
अभी तो है ना मैम अभी अभी तो है ना मैम अभी तो कर रहे हैं ना अच्छे काम तो अभी रहना ही चाहिए उनको। जी मैम।
अच्छा ठीक है, तो यहाँ पर जो हमारे साथी सहयोगी बच्चे ये कह रहे हैं कि हमें तो मोदी ही चाहिए, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी लोग थे जो बहुत सारी चीज़ों से डिनाई कर रहे थे कि नहीं, बदलाव की ज़रूरत है, क्योंकि जो 400 पार की हवा है थोड़ी सी कम नज़र आ रही है। अब देखिए जनता जनार्दन के मन में क्या है वो तो चार फेस में ईवीएम में कैद हो चुका है, तीन फेज बचे हैं, उसका इंतजार कर लेते हैं। चार तारीख भी कोई ज़्यादा दूर तो है नहीं है, देखते हैं चार तारीख को क्या होता है क्या नहीं होता है, क्या वो गारंटी पर विश्वास कर पाएंगे या फिर जो मनरेगा की बात करते हैं, जो रोजगार की बात करते हैं, जो कहते हैं कि हम युवाओं को आठ हज़ार रुपये देंगे प्रति माह, उस पर विश्वास कर पाएंगे। आज देश की बात में इन लोगों से बात करके बहुत अच्छा लगा। आप भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको किसका ओपिनियन बेहतर लगा है और क्या कुछ हमें और बदलाव करने की ज़रूरत है। धन्यवाद।